Hello students, welcome to studynatic. मैं हूं पूजा मेहता और मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है। बच्चों, क्लास ट्वेल्थ की अकाउंटिंग पढ़ रहे हैं, जिसमें हम कौन सा चैप्टर पढ़ रहे हैं? चैप्टर फोर पढ़ रहे हैं, change in profit sharing ratio among the partners. जैसा कि हम जानते हैं कि यदि प्रॉफिट शेयरिंग रेशो चेंज होता है तो क्या होता है, उस ऑर्गेनाइजेशन में उस प्रॉफिट शेयरिंग रेशो को चेंज करने से पहले कुछ एडजस्टमेंट करने पड़ते हैं। उन एडजस्टमेंट को किस तरह से किया जाता है हम यहाँ पर देख रहे हैं। मेरे जो प्रीवियस वीडियोस है उसमें भी मैं कुछ बता चुकी हूँ, यदि आपने नहीं देखा है तो आप जो प्रीवियस एडजस्टमेंट है जैसे अकाउंटिंग फॉर गुडविल, ये सब वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। लेकिन आज यहाँ पर मैं कौन सा एडजस्टमेंट बताने वाली हूँ आपको, accounting for reserve and accumulated profit and loss. इस एडजस्टमेंट को यदि प्रॉफिट शेयरिंग रेशो चेंज होता है तो किस तरह से करना है आज यहाँ पर हम समझेंगे। लेकिन उससे पहले मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। कोई भी डाउट है तो बिल्कुल बेफिक्री से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो जैसा कि हम जानते हैं कि जब भी प्रॉफिट शेयरिंग रेशो चेंज होता है तो क्या होता है ना, बिजनेस में बड़ी हलचल हो जाती है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो पहले की होती हैं। लेकिन क्या होता है, जब प्रॉफिट शेयरिंग रेशो चेंज होता है तो बहुत कुछ चेंज हो जाता है। अब यहाँ पर किसकी बात हो रही है, हम बात कर रहे हैं यहाँ पर रिजर्व की, रिजर्व की बात कर रहे हैं and accumulated profit and loss की। अब सबसे पहली चीज़ तो रिजर्व क्या होता है। देखिए बच्चों, जब भी कोई ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट होती है ना तो वो क्या करती है, थोड़ा सा पैसा अपने पास निकाल के रख लेती है रिजर्व के रूप में, ताकि कोई भी ऐसा इंसिडेंस हो जाए इन फ्यूचर। सपोज कोई एम्प्लॉय है, उसका एक्सीडेंट हो गया, या कोई एम्प्लॉय है रिटायरमेंट लेना चाहता है, या कोई ऐसी चीज़ नुकसान हो गया बिजनेस में जिसमें पैसा लगाने की ज़रूरत है, तो वो क्या करती है, उस रिजर्व से पैसा निकाल कर लगा देती है। तो इसके लिए क्या करती है, वो थोड़ा सा पैसा निकाल के रखती है और वो देखती है कि यदि इन फ्यूचर में यदि इनकी ज़रूरत पड़ेगी तो हम उसमें लगा देंगे, नहीं तो क्या करेंगे, आपस में बांट लेंगे। वो रिजर्व दोनों पार्टनर्स, तीनों पार्टनर्स, जितने भी पार्टनर्स होते हैं वो अपने आप से मिला मिला के उसमें लगा देते हैं। तो वो क्या कहलाते हैं, रिजर्व कहलाते हैं। नेक्स्ट होता है accumulated profit and loss. Accumulated profit and loss क्या होता है, ऐसा प्रॉफिट जो शेयर होना था पार्टनर्स के बीच, लेकिन उसे अभी हमने रखा था, हमने सोचा था थोड़े टाइम बाद शेयर कर लेंगे। ऐसा कोई लॉस जो पार्टनर्स के बीच शेयर होना था, वो भी हमने यही सोचा था कि इसे अभी हम अपने पास रख लेते हैं, इसे थोड़े टाइम बाद आपस में बांट लेंगे। लेकिन उसी बीच सडनली क्या हुआ, प्रॉफिट शेयरिंग रेशो चेंज हो गया, कोई भी ऐसी स्थिति बन गई जिसके कारण प्रॉफिट शेयरिंग रेशो चेंज हो गया। अब ऐसी स्थिति में जो ये रिजर्व रखा हुआ है और जो ये एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट एंड लॉस रखा हुआ है, उसे कैसे शेयर करेंगे? ये तो बड़ी आपदा वाली स्थिति हो जाएगी ना कि अरे यार हमारा, जैसे सपोज मैं एक एग्जाम्पल देती हूँ, ठीक है, इस एग्जाम्पल को ध्यान से देखिएगा। एक दो पार्टनर हैं, ठीक है, कौन से मेरे फेवरेट पार्टनर हैं, नमन एंड आकाश, ठीक है। इनका जो पुराना प्रॉफिट शेयर है वो कितना है, वन इज टू वन, ठीक है। इन्होंने जब अपना ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट किया था तो इन्होंने कहा था कि जो भी प्रॉफिट शेयर होने के अलावा जो भी रिजर्व रहेगा या जो भी एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट एंड लॉस रहेंगे वो किस रेशो में शेयर होंगे, वन इज टू वन में होंगे। लेकिन सडनली क्या हुआ, इनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशो चेंज हो गया और क्या हो गया, थ्री इज टू टू हो गया, ठीक है ना। ये प्रॉफिट शेयरिंग रेशो चेंज हो गया। लेकिन जब स्टार्टिंग में जब ये रिजर्व रखे गए थे तब क्या बात हुई थी कि ये रिजर्व को आखिरी में यदि इनका यूटिलाइजेशन नहीं हुआ तो किस में बांट लेंगे, वन इज टू वन में, मतलब आधे आधे। सपोज एक लाख हैं तो कितने में बांट लेते, पचास हजार पचास हजार में, ठीक है ना, पचास हजार पचास हजार में बांट लेते, ये इनकी बात हुई थी। लेकिन फिर क्या हुआ, इनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशो चेंज हो गया। अब यदि ये इस रिजर्व को अभी नहीं बांटेंगे तो क्या होगा, जो यहाँ पे जो ये थ्री इज टू टू है तो वो पूरा चेंज हो जाएगा। थ्री इज टू टू में क्या होगा, इसको सिक्सटी थाउजेंड मिलेगा, इसको फोर्टी थाउजेंड मिलेगा, तो नुकसान किसका होगा, आकाश का नुकसान हो जाएगा ना। अब चाहे कुछ भी रीज़न रहा हो, उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशो चेंज हो रहा है, लेकिन जो रिजर्व थे वो तो स्टार्टिंग के टाइम के हैं ना। तो ये रूल है कि जो ये रिजर्व होते हैं और जो एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट एंड लॉस होता है, इन्हें ओल्ड शेयरिंग रेशो में, मतलब जो ओल्ड रेशो है वन इज टू वन में, उसमें ही बांट दिया जाता है, इंतज़ार नहीं किया जाता। क्योंकि यदि आप 10 साल बाद का इंतज़ार करेंगे तो थोड़ी याद रहेगा कि पहले इतना प्रॉफिट शेयरिंग रेशो था और अब इतना हो गया है। तो जब चेंज हो रहा है प्रॉफिट शेयरिंग रेशो तो उसी समय क्या किया जाता है कि जो वन इज टू वन जो ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशो है उसमें क्या होते हैं, जितने भी रिजर्व होते हैं और जितने भी एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट एंड लॉस होते हैं उन्हें बांट दिया जाता है। क्लियर हो गई ना, यहाँ तक बात समझ में आ गई ना। ये बात को आपको ध्यान रखना है कि ये जो बांटा जाता है वो हमेशा ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशो, ठीक है ना, ओल्ड रेशो में बांटा जाता है, ठीक है, न्यू में नहीं बांटा जाता है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना है। अब इसकी एंट्री, इसकी जो जनरल एंट्री होगी वो मैडम किस तरह की होगी वो भी देखना है आपको। रिजर्व अकाउंट डेबिट, जितने भी रिजर्व हैं उनको क्या करेंगे, डेबिट कर देंगे। Profit and loss account debit credit balance, यदि कोई प्रॉफिट था तो उसका जो क्रेडिट बैलेंस होता है, मतलब प्रॉफिट को हमेशा क्रेडिट में ही लिखा जाता है, तो उसको यहाँ पर डेबिट कर देंगे। नेक्स्ट होता है workman compensation account debit. Workman compensation क्या होता है इसे मैं डिटेल में आपको समझाऊंगी, इसलिए सिर्फ यहाँ पर आप ये समझ लिए कि वर्कमैन कंपनसेशन अकाउंट डेबिट किया जाता है। नेक्स्ट होता है इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन अकाउंट डेबिट, ठीक है, कोई भी इन्वेस्टमेंट होता है उसमें यदि किसी तरह का चेंज होता है तो उसको डेबिट करते हैं, इसे भी मैं आपको डिटेल में बताऊंगी। To all partners capital account, कितने पार्टनर्स हैं, सपोज मेरे यहाँ पर दो पार्टनर हैं, नमन एंड आकाश, तो मैं क्या करूंगी, to Naman account to आकाश अकाउंट, ठीक है ना। तो यहाँ पे जितने भी पार्टनर्स होते हैं, यदि वो कैपिटल अकाउंट है तो कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट कर देते हैं, यदि करंट अकाउंट है तो करंट अकाउंट को क्रेडिट कर देते हैं, ठीक है। तो ये किस स्थिति में था? For transfer to reserve and accumulated profit. यदि प्रॉफिट है या कोई रिजर्व है उनको ट्रांसफर करना है तब इस जनरल एंट्री का यूज करना है, ठीक है ना। यदि कोई रिजर्व है या कोई ऐसा प्रॉफिट है जो बटा नहीं था तो और प्रॉफिट शेयरिंग रेशो चेंज हो रहा है तो पुराने प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में इस तरह से जनरल एंट्री करके उन्हें बांटा जाएगा। लेकिन यदि किसी तरह का कोई लॉस है for transfer to accumulated loss, तो क्या एंट्री होगी? ऑल पार्टनर्स कैपिटल और करंट अकाउंट डेबिट। जितने भी पार्टनर्स हैं, जैसे मेरे यहाँ पर नमन और आकाश दो पार्टनर है तो दोनों को मैं डेबिट कर दूंगी। To profit and loss account credit में आ जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि जो लॉस होता है उसे हमेशा डेबिट में लिखा जाता है। नेक्स्ट है to deferred revenue expenditure account, इसको भी क्या करेंगे हम, क्रेडिट कर देंगे। अब ये क्या होता है इसे भी मैं आपको डिटेल में बताऊंगी, लेकिन अभी यहाँ पर सिर्फ हमको ये जनरल एंट्री समझनी है कि इस तरह से जनरल एंट्री होती है, रिजर्व क्या होते हैं, एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट एंड लॉस क्या होते हैं। इस तरह से जितने भी रिजर्व और एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट एंड लॉस है उनकी एंट्री की जाती है। यदि प्रॉफिट होता है तो ये एंट्री होती है और लॉस होता है तो ये एंट्री होती है। अब बच्चों यदि आप workman compensation, investment fluctuation and deferred revenue expenditure के बारे में डिटेल में समझना चाहते हैं तो आप मेरा इसका सेपरेट वीडियो देखिएगा। मैं चाहती तो इसी के साथ आपको पूरा डिटेल में समझा देती, पर वीडियो बहुत ही ज़्यादा लेंदी हो जाता, इसलिए मैंने इसका एक सेपरेट वीडियो बनाया है, आप जाकर उसे देख सकते हैं। आई बटन पे भी क्लिक करके उन वीडियोस को सर्च कर सकते हैं और मेरे साथ ही साथ इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उन वीडियोस के लिंक रहेंगे, तो आप उनको जाकर ज़रूर देखिएगा। आज के लिए इतना ही। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.